हेलो और बेलकुम आड़िवर्वन आप्टिकल क्म्निकेशन के प्लेइलिस्ट के आज स्केम उडिक वाले है मल्ली मोर्ड ग्रेडेट ऐंडेक्स फाइबर यह एक अप्टिकलaste का टाइप जैसी कि आपको पता है जो optical fiber जो होता है उसमें basically 2 types होता है step index और graded index step index fiber के जो types है मैंने already last के video में बना चुका उसको में आद खी व्ट में हम देखने वाले graded index fiber multimode graded index fiber तो चलीए शुरू करते हैं यह देख सकते हैं मैंने यहाँ पर construction बनाया है multimode graded index fiber का तो आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है यह नाम देखेंगे पहले multimode graded index fiber multimode मतलब क्या जो core है जिसमें से हमारा data pass होता है उसमें multiple path से signal को pass होने के लिए उसलिए हम इसे क्या बोलते है multimode और graded index q क्योंकि जो refractive index है हमारा signal का वो gradually change होता जाता है refractive index क्या होता है हमारा core में से signal जो pass होते है उसका refractive index gradually change होता जाता है उसलिए हम उसे graded index fiber बोलते हैं तो मैंने यहाँ पी यही लिखा है the core has multiple path so it is multimode ठीक है और graded index क्योंकि refractive index of core change gradually जो हमारा refractive index होता है core का वो change होता जाता है gradually उसलिए हम उसे क्या बोलते है graded index ठीक है तो उसको ऐसा नाम क्यों दिया है यह तो आप अभी तक आपको समझ में आ गया होंगा ठीक है अब यह देखिए मैंने आप एक important point लिखा है क्या बोलता है वो we are using the number of different medium in core which is having different refractive index अब हमारा जो refractive index होता है, वो change को होता जाता है हमारा refractive index change को होता जाता है यो देखिए, यह refractive index है refractive index के ओल पे आपको दिखेरा है refractive index है, ऐसा change को हो रहा है क्योंकि हम core में भी अलग-ALग medium धूरते है अलग-अलग medium हम, number of medium number of different mediums are used in core अब जो यह देखी यह देखी इतना जो पार्ट है इसमें यह जो है इसमें हम medium इयुज कर रहे हैं इसमें मेडियम ऐसमें मतलब medium जो है वह change होते जा रहे है और medium जैसा change होगा तो उसका refract index भी change होगा और refract index जैसे चेंज होगा तो वह graded index हो जाएगा ठीक है ना यह तो आपको समझ में आ गया होंगा अभी तक यह multimode है उसलिए इसका light source क्या होंगा यह lady होंगा न क्यूंकि इसमें multiple पात जा सकते है रीच हो सकते output को उसलिए इसका जो light source है यहां पर मैंने लिकाए देखिए इसका light source है यह lady है light source हमारा multimode अब आपको इसकी में working बताता हूँ वर्किंग की स्लाइड भी बना बनाई है यह आपको working बता हूँ बतांगा भी मैं देखिए तो चलिए शूर करते है स्टाटिंग से यहां पर मैंने सिगनल बेजता हूँ सपोज यह मेडियम के लिए है यह सिगनल यहां आएगा यहां पर total internal reflection होगा फिर से नीचे की तरफ आएगा यहां पर total internal reflection होगा वरा यह से यह सिगनल पास होते जाएगा ठीक है सिगनल हो गया medium one में यह medium one है ठीक है यह medium one जो मैंने बताया है यह medium one हो गया अब refractive index medium का अलग है कुछ तो भी तो यहां पर सिगनल जाई यहां पर नीचे ने आएगा यहां पर उपर जाता रहेगा क्योंकि है medium दूसरा medium है न तो आएसा हमारा सिगनल तो इसी तरह अब यह तो medium टुका होगा इसी तरह medium 3 का भी होगा यह देखिए अलग-अलग medium से हमारे सिगनल जा रहे है क्योंकि है अलग-अलग उसके refractive यह से ठीक है ठीक है यह तो हो गया हमारा क्या working मतलब working आपको समझ में आए कि देखो यह यह एक medium में medium 1 का refractive index कुछ तो भी है medium 2 का refractive index कुछ तो भी आलग है और medium 3 का refractive index कुछ तो भी आलग है तो medium 1 का refractive index सब्सक्राइब देखें, medium 1 का refractive index यहां से लेके देखे, medium 1 का refractive index कुछ तो भी बहुत जादा है, बाद में medium 2 का refractive index थोड़ा काम है, बाद में medium 3 का refractive index उससे भी थोड़ा काम है, मतलब जो refractive index है वो gradually change होता जा रहा है न, उसलिए हम इसे क्या बोलते है graded index, और इसमें और एक बहुत important point है, जो distortion होता है, हमारा signal का जो distortion होता है, distortion मतलब क्या होता है, noise होता है वो भी बहुत कम होता है, किसमें multi more graded index fiber में, multi more graded index reflect index कम क्यों होता है क्योंकि देखिए time to time total internal reflection होता है, total internal reflection है तो delay path जो होता है वो भी कम लगता है और जो हमारा output को signal reach होता है, एक ही time में मिलते हैं सब, उसमें noisy नहीं होता है, कुछ noise नहीं होता है, उसलिए यह जो है, उसमें distortion क्या है, बहुत कम है, किसमें हमारा graded index fiber में, multi more graded index fiber में, तो friends, जो मैंने आज के वीडियो बनाया है, multi more graded index fiber वो आपको पसंद आया होंगा I hope, तो ऐसे ही मेरे वीडियो देखते रही है, और आगे के वीडियो में आपको में बताने वाला हूँ, जो different types है हमार अप्टिकल fiber के, वो जो type है उसमें का comparison बतना होंगा, मैं step index, graded index comparison बताऊंगा, multi more, single more का भी ऐसे में, बहुत सारे जो comparison है वो आगे के वीडियो में डालने वाला हूँ, तो वो भी आप देख लीजे और इस वीडियो के देखने के लिए बहुत सारा thanks, और आपका time मुझे देने के लिए भी thanks, thanks for watching this video, subscribe my channel please,